आप सबको अपने चैनल पर स्वागत है। CBSE class 12 का रिजल्ट कल देर रात जो है सीबीएसई ने आप अनाउंसमेंट कर दी। ये अनाउंसमेंट इसको कहे या कहे डिक्लेयर, बड़ा ये कंफ्यूजन है। खैर मजबूरी है, आप भी और हम सब भी सीबीएसई के आगे मजबूर है। लेकिन कल देर रात सीबीएसई ने 12 रिजल्ट डिक्लेयर तो कर दिया, लेकिन इसमें बहुत ऐसे पॉइंट है और बहुत से ऐसे एरर है इसमें जो आपको मैं इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। तो गाइस वीडियो के साथ जरूर बने रहिएगा। और साथ ही साथ सीबीएसई ने एक सर्कुलर जारी कर दिया है, ऑफिशियल सर्कुलर। उस सर्कुलर को हम एकदम बढ़िया से देखेंगे कि आखिर हमें रिजल्ट कब मिलेगा और किस माध्यम से हम अपना Performance Score जान सकेंगे। देखिए सर्कुलर कल रात में सीबीएसई ने रिलीज़ की और ये सर्कुलर में जो सीबीएसई ने नोटिफिकेशन जारी किया है उस नोटिफिकेशन को हम समझते हैं क्या सीबीएसई कर रही है। जरा देखिएगा ये नोटिफिकेशन जो है ये आपको 19 मार्च 2022 को सीबीएसई ने रिलीज़ किया है। इस सर्कुलर में सीबीएसई ने साफ-साफ कुछ वर्डों को यूज़ किया है, वो मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ। सो गाइस वीडियो के साथ बने रहिएगा। ज़रा इसको देखिए, इसको पैराग्राफ को पढ़िए। यहाँ साफ-साफ लिखा है board examination for session 2021-22 in the two term, a term जो है वो हमारा टर्म 1 और टर्म 2 है। सबसे बड़ी बात यहाँ स्टूडेंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये पॉइंट्स है, board inform the school only about theory performance. यहाँ पर इस पॉइंट को देखिएगा, ये पैराग्राफ 1 जो है इसमें सबसे बड़ी बात ये करी है, क्लास 12 का आपका थ्योरी का जैसा आपको परफॉर्मेंस दिया, आपने जैसे एग्जाम दिया है वैसे आपको रिजल्ट मिला है, यानी Performance Score Card है। यहाँ एक चीज़ और इन्होंने साफ-साफ क्लियर कर दिया, performance of individual student will not be available on the website. इन्होंने साफ-साफ कह दिया कि आप इंडिविजुअल स्टूडेंट जो है वेबसाइट पर नहीं देख सकते हैं, will not be made of available on the website. चलिए ये बात तो समझ में बात आए, मगर अगर सीबीएसई इस तरह से रिजल्ट निकाल दिया उसमें कितनी एरर है। अभी बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो क्लास 10 वाले बच्चे हैं, उन्हें भी अपना मार्क्स अभी तक मिला नहीं है। चलिए स्टूडेंट्स यहाँ पर फिर उन्होंने पैराग्राफ में कहते हैं information that perform student is based on the students upload by the school in the subject where the assignment was not done by the school. देखिए सबसे बड़ी बात यह है, सीबीएसई बार बार आवाज़ उठाती थी और हमेशा ये कहती थी कि प-, कि आप सभी का असाइनमेंट जो है स्कूल अपलोड नहीं कर रही है। स्कूल अभी तक कहा जाए इंटरनल असाइनमेंट और पैराग्राफ जो भी आपका प्रैक्टिकल वगैरह है उन सभी का अभी तक सीबीएसई के वेबसाइट पर अपलोड नहीं हुआ है, जिसके कारण सीबीएसई को सिर्फ और सिर्फ थ्योरी मार्क्स प्रोवाइड स्कूल को कर देना पड़ा। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर कोई बच्चा एग्ज़ाम नहीं दिया है तो उसको कोविड के सिचुएशन या किसी कारण से अगर एग्ज़ाम मिस कर दिया है तो उसके लिए टर्म टू एग्जामिनेशन को ही मान लिया जाएगा। ये हमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। सबसे बड़ी बात जो आपको जानने के लिए ज़रूरी है, टर्म वन मार्क्स जो है only term one only, no marksheet cum passing certificate. ये याद रखिएगा, ये पासिंग सर्टिफिकेट नहीं है। टर्म टू का एग्ज़ाम जैसे ही ख़त्म होगा उसके बाद आपको ये मार्क्स ऐड होके मिल जाएगा, जिससे आप पास या फेल के बारे में सोच रहे हैं। दूसरी पॉइंट जो सबसे बड़ी पॉइंट्स है, मैं आपको दिखाऊंगा, ये नेक्स्ट पेज में इन्होंने कहा है, एग्जामिनेशन सेंटर से रिलेटेड भी बात कहा है। पूरी पैराग्राफ को पहले हम समझ लेते हैं, उसके बाद बात करते हैं कि किस प्रकार से रिजल्ट में एरर है। चलिए, इन्होंने साफ साफ कहा है result of twelve class will be declare only after term two examination. अगर उसके बाद कोई बच्चा अगर पास नहीं हो पाएगा टर्म टू के बाद, तब उसे एसेंशियल, रिपीटेड, कंपार्टमेंटल या पासिंग कैटेगरी में माना जाएगा। दूसरी बात इन्होंने कहा है कि जो मांग हो रही है इस विषय में वेटेज को लेकर, तो सीबीएसई ने साफ साफ कह दिया वेटेज को लेकर कि ये अभी हम डिसाइड नहीं करेंगे। जिस प्रकार से वेटेज की बात चल रही है कि वेटेज को कम कर दिया जाए, इन्होंने साफ साफ कहा है सीबीएसई कि वेटेज जो है वो आपका टर्म टू के एग्ज़ाम के बाद होगा। दूसरी बात यहाँ पर मैं आप स्टूडेंट्स आप लोगों को मैं एक चीज़ और अब अवगत करा दूँ कि जो सबसे बड़ी बात है कि होम सेंटर इस बार नहीं होगा, यानी होम सेंटर आपको नहीं मिलने वाला है और सेंटर जो होगा जो सीबीएसई के द्वारा अलॉटमेंट कर दिया जाएगा, आप उसे चेंज भी नहीं कर सकते, नो चेंज। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन सबसे बड़ी बात स्टूडेंट्स ये मुझे ये लग रहा है कि रिजल्ट तो निकल गया, लेकिन स्कूलों के द्वारा से अभी भी ऐसे हैं बच्चे हैं जिसमें 65% बच्चों को टर्म वन का रिजल्ट स्कूलों के द्वारा से नहीं मिला है। क्या आप सबको मिल चुका है स्टूडेंट्स? तो ज़रूर कमेंट्स करके बताएंगे। और तो फिर इस तरह से, अच्छा दूसरी बात है, एरर भी बहुत है का रिजल्ट में मिल रहा है, काफ़ी एरर है। आखिर ये एरर का सोल्यूशन जो है सीबीएसई ने कहा है कि हम डिस्प्यूट डिस्प्यूट मेथड के लिए अप्लाई करने बोला है। जो क्लास टेन का लास्ट डेट है 26 मार्च, लेकिन वहीं पर अगर हम डिस्प्यूट की बात करें क्लास ट्वेल्व वाले का, उनका जो लास्ट डेट है वो थर्टी मार्च है। सो स्टूडेंट्स, पूरी डिटेल इसके विषय में वीडियो बहुत जल्द आएगा। सो स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। सारी इन्फॉर्मेशन मैंने इस नोटिस का आपको बता दिया। जय हिंद, जय भारत।